नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains पर। मैं पंकज तिवारी आपके लिए फिर लेकर के आया हूं कक्षा ग्यारहवीं की शाश्वती जो हम पढ़ रहे थे उसका हमारा पाठ चल रहा था नवद्रव्याणि। नवद्रव्याणि हमने प्रथम भाग, द्वितीय भाग, तृतीय और चतुर्थ भाग में पूरा किया, ठीक है ना। अर्थात पूरे चैप्टर का हमने एक्सप्लेनेशन किया। अब हम करेंगे उसका अभ्यास कार्य। अभ्यास कार्य का मतलब NCERT Solutions जो हमारी पुस्तक में दिया हुआ है, तो आप लोग भी तैयार हो जाएं, पुस्तक को अपने सामने रख लें, ओपन कर लें, ठीक है ना। और जो जो उसमें प्रश्न दिए हुए हैं उन प्रश्नों को अच्छे से आपको पढ़ना है। यहां हम स्क्रीन पर भी आपको दे रहे हैं, लेकिन दोनों आपके सामने होने चाहिए, स्क्रीन भी आपके सामने होनी चाहिए और बुक भी आपके सामने होनी चाहिए। चलिए देखिए, लिखा हुआ है कक्षा ग्यारहवीं संस्कृत ऐच्छिक नवद्रव्याणि NCERT Solutions, ठीक। तो चलें आगे, विलंब नहीं करना है। पहला प्रश्न दिया हुआ है अभ्यास कार्य में। पहला प्रश्न दिया है एक पदेन उत्तरम लिखत, अर्थात जो हमको उत्तर लिखना है, जो हमको उत्तर देना है, वह एक पद में देना है, एक पद के द्वारा देना है, एक पद से देना है। देखें अब यहां पर अर्थ निकलेगा, एक पद से देना है या एक पद के द्वारा उत्तर देना है या एक पद में देना है, ठीक। तो एक एक पद में तो होगा नहीं, क्योंकि यहां सप्तमी नहीं लगी है। क्या नहीं लगी है? सप्तमी विभक्ति तो यहां लगी नहीं है। यहां कौन लगा है? एक पदेन, एक पदेन, रामेण, कमलेन, बालकेन। याद रखिएगा, विभक्तियों का बहुत अत्यधिक महत्व है, पूर्ण है। पदेन लिखा, बालकेन लिखा, बालकेन लिखा, रामेण लिखा, ये सब कहां के रूप है? ये तृतीय विभक्ति। और तृतीय विभक्ति के रूप होने की वजह से इनका कारक चिन्ह भी क्या है? तृतीय विभक्ति के बाद इनका कारक चिन्ह होगा से के द्वारा, से के द्वारा। तो यहां पर हमारा अर्थ क्या निकलेगा? एक पद से उत्तर लिखो या एक पद के द्वारा उत्तर लिखो, इस प्रकार से इसका अर्थ निकलेगा। एक पद से उत्तर को लिखो, उत्तर को, उत्तर को, उत्तरम द्वितीय विभक्ति, द्वितीय विभक्ति लगी है, जैसे रामा रामम, वहीं ऊपर आ जाएगा उत्तरम उत्तरम, फलम फलम। तो द्वितीय विभक्ति, एक पद के द्वारा उत्तर को लिखो, तो एक पद के द्वारा के द्वारा उत्तर को लिखत, लिखो। अब ये लिखत, लिखताम, लिखन, अब ये लिखत जो बना हुआ है ये रूप कहाँ का है, ये सारी चीजें जानना जरूरी है। ये मत सोचना कि केवल प्रश्न का आंसर हमें ढूंढना, क्वेश्चन का आंसर बस नहीं ढूंढना, हमें इसका सारी चीजें हमको इसमें देखना है कि कौन-कौन से रूप लगे हुए हैं, कौन-कौन से इसमें कारक चिन्ह लगे हुए हैं, कौन-कौन सी विभक्ति लगी हुई है, इतना याद रखिएगा, ठीक है ना। अब जब ये सारी चीजें हमें पता चल जाती हैं तो सारी चीजें हम इसको क्या कर सकते हैं, हल कर सकते हैं। चले अब देखें, लिखत जो लगा हुआ है ये लोट लकार लगा हुआ है। क्या लगा है? लोट लकार। और लोट लकार आज्ञाकारी होता है, लोट लकार आज्ञार्थक होता है। कैसा होता है? आज्ञार्थक, आज्ञार्थक होता है, ये समझ रहे ना। और आज्ञार्थक का मतलब आज्ञा देना, क्या देना? आज्ञा देना। आज्ञा देने का मतलब क्या है, अब ये भी महत्वपूर्ण है ना। आज्ञा देने का मतलब क्या है, यहां पर, यहां जो आज्ञा दी जा रही है कि एक पद के द्वारा उत्तर को लिखो, तो यहां हमारा रूप बनेगा प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। उत्तम पुरुष, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, ठीक है ना। अब ये सारी चीजें हमें ध्यान में रखना है और यहां से हमें क्या करना है, इसको हल करना है। अब यहां बनेंगे, जब यहां बनेगा हमारा लिखत, यहां बनेगा हमारा लिखताम, लिखत लिखताम, लिखताम, लिखन, लिखन, यहां बनेगा लिख, यहां बनेगा लिखतम, यहां बनेगा लिखत। तो अब आपको देखना है कि कहां कौन सा लिखा हुआ है। ये वाला जो लिखत लिखा हुआ है ये कहां का लिखा हुआ है, देखें यहां वाला लिखा है कि यहां वाला, बदलाएं जल्दी से। तो मध्यम पुरुष बहुवचन का पद, एक पद के द्वारा उत्तर को लिखो, बना है कि नहीं बना लिखत। तो यहां सारी चीजें, अब यहां इसका जब हमें पता चल गया कि एक पद के द्वारा उत्तर को लिखो, अब हम इनके उत्तरों को ढूंढेंगे। चले आगे देखेंगे। अब सबसे पहला प्रश्न, पदार्थाः कति भवन्ति? बहुत जरूरी, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। देखिए, पदार्थाः कति भवन्ति, पदार्था में बहुवचनांत पद लगा हुआ है। कौन सा बहुवचनांत पद? रामः रामौ रामाः, पदार्था पदार्थौ पदार्थाः, रामः रामौ रामाः, पदार्थः पदार्थौ पदार्थाः लगा है ना, तो बहुवचनांत पद लगा है, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन बना है कि नहीं बना है? तो यहां पदार्था, अब कति माने कितने, भवंती, भवति भवतः भवंती, यहां लट लकार, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन, द्विवचन, बहुवचन बना हुआ है ना। तो यहां पर हम करेंगे भवति, भवतः, भवतः, भवंती, भवंती हो गया है ना। अब तो ये हमारा बहुवचनांत पद लगा है लट लकार वर्तमान काल का। जब यहां क्रिया हमारी बहुवचन की है, वो कर्ता हमारा बहुवचन का है, तो क्रिया भी हमारी कैसी होगी? बहुवचनांत होगी। तो इससे ये भी स्पष्ट होता है कर्ता के अनुसार क्रिया चलने वाला वाक्य कैसा होता है? कर्तृवाच्य होता है। कैसा होता है? कर्तृवाच्य। कर्ता अनुसारेण क्रिया, तो कर्तृवाच्य। कर्तृवाच्य जो होता है उसमें कर्ता के अनुसार क्रिया लगती है। बहुवचन का कर्ता है तो बहुवचन की क्रिया है। अब वो पूछ रहा है कि पदार्थाः कति भवन्ति, पदार्थ कितने होते हैं। तो आप लोगों ने देखा कि पूरा पाठ अगर पढ़ा होगा तो आपसे बनेंगे कितने? सप्त पदार्थाः। कितने? सप्त पदार्थाः। देखें जरा, सप्त पदार्था है ना, सप्त पदार्थ बतलाए थे कि नहीं बतलाए थे? कौन कौन से? द्रव्य, गुण, कर्म, सामान्य, विशेष, समवाय, ये सारे क्या है हमारे पदार्थ हैं। और पृथ्वी पर कितने सप्त पदार्थ विद्यमान हैं, याद रखिएगा। तो पदार्थाः कति भवन्ति, एक पद में उत्तर देना है, इसीलिए सप्त आया है। और अगर एक पद में ना देना होता तो पदार्थाः सप्त सप्त भवन्ति, ऐसे हम अलग अलग कर देते। तो सप्त पदार्थाः भवन्ति तो सात पदार्थ होते हैं। अब इसके बाद अगला देखेंगे हम प्रश्न। लिखा हुआ है पृथिव्याः कति भेदाः उक्ताः।
पृथिव्याः, पृथ्वी के कितने भेद कहे गए हैं। उक्ताह लिखा है ना, उक्ताह, तो इसमें वच धातु है बोलने के अर्थ में, इसलिए वो कह रहे हैं पृथ्वी के कितने भेद बतलाए गए हैं, पृथ्वी के कितने भेद बतलाए गए हैं। अब ये पृथ्वी के, अब ये भी हमारे लिए महत्वपूर्ण है कि ये देखना है इसका अर्थ क्या है, कैसे आपने के क्यों कर दिया, इसका अर्थ के क्यों हो गया। तो ये आप पृथ्वी के रूप चलाएंगे जननी के समान। कैसे चलाएंगे? जननी के समान चलेंगे, जननी नदी के समान चलेंगे। कैसे देख लीजिए, नदी, नदीम, नद्या, नद्यै, नद्याः, नद्याः, नदियाम, ऐसे चल जाएंगे। अब इसमें अगर समझ में नहीं आ रहा तो देखें, जननी, जननीम, जननीम, जनन्या, जनन्या, जनन्यै, जनन्यै, जनन्याः, जनन्याः, जनन्याम, जननीयाम, जननीयाम। यहाँ जनन्याम भी हो जाएगा और जनन्यायाम, और यहाँ हमारा नद्याम भी हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ देखें ये जनन्याम लिखा हुआ है षष्ठी विभक्ति एक वचन में, तो यहाँ भी हमारा क्या लगा हुआ है, पृथिव्याः। देखें पृथ्वी, पृथ्वीम, पृथिव्याः, पृथिव्या, यहाँ पृथिव्या, यहाँ पृथिव्यै, पृथिव्यै, पृथिव्याः, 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 पृथिवीयाम। बिल्कुल देखें ये पृथिव्याः लिखा है तो षष्ठी विभक्ति पृथिव्याः लिखा लगा है कि नहीं लगा है, पृथ्वी।
ठीक, इसमें भी पृथ्वी होगा, ये भी हमारा लगा लीजिए पृथिव्याम। ठीक है, तो इस प्रकार से पृथिव्याह जो बना हुआ है ये हमारा षष्ठी विभक्ति का एक वचन बना। क्या बना है? षष्ठी विभक्ति का एक वचन। तो पृथिव्याह कति भेदाः उक्ता, पृथ्वी के कितने भेद कहे गए हैं, कितने भेद बोले गए हैं, बताए गए हैं। तो भेदाह, भेदाह में भी हमारा क्या है, बहुवचन पद लगा, क्योंकि यहां पर हमारा क्या है, ये भेद हमारा क्या है, भेद पूछ रहे हैं, कारण पूछ रहा है, तो उक्ताह लगा हुआ है। पृथिव्याह कति भेदाह उक्ता। ठीक, यहां पर कोई बोले गए हैं, उक्ताह जो लगा हुआ है वच धातु से बना हुआ है, यहाँ याद रख लेना, और टाप प्रत्यय लग करके यहाँ क्या बन गया है, स्त्रीवाची, क्योंकि आगे पृथ्वी है इसीलिए ये भी षष्ठी का है और ये भी हमारा षष्ठी का है। चलें आगे देखेंगे। उसने पूछा है पृथ्वी के कितने भेद होते हैं, तो देखो दो भेदा, दो भेदाह, पृथ्वी के दो भेद होते हैं, एक अपर एक पर, पर और अपर बतलाया है ना, परत्वम परमाणु रूपम, अपरत्वम कार्य रूपम बतलाया है उन्होंने कि नहीं। तो जो परे है, जो पृथ्वी है, पृथ्वी के कितने भेद हैं, दो भेदा, दो भेद, द्विवचन। ठीक है ना। चले आगे देखेंगे। अगला हमारा दिया हुआ है कि तेजाह कीदृशम कथ्यते, तेज किस प्रकार कहे गए हैं, तेज कितने प्रकार के कहे गए हैं। तो तेज कौन कौन से होते हैं, किस प्रकार के, किस प्रकार हम तेज को मानते हैं कि तेज क्या है, तेज कैसे पता चलता है कि ये तेज है। ठीक है ना। तो उन्होंने ये कहला है, कहा है कि तेज कौन होता है, किस प्रकार का होता है, ये हमें बतला। कथयते, पहली बात तो तेजः कीदृशम कथयते रूप जान ले कहाँ का है, आत्मनेपद लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप, कथयते, कथयते कथयते कथयन्ते, इस प्रकार से बन जाएंगे। कथयते कथयते कथयन्ते कथयन्ते, बन गया है कि नहीं बन गया? तो यहां पर पहले उन्होंने ये कह दिया है कि ते, तेजः किस प्रकार से कहा गया है, तेज किसको कहा गया है। उष्ण स्पर्शवत तेजः, जो ज्यादा गर्म हो और वह स्पर्श स्पर्शवान हो, वह हमारा क्या कहलाता है, तेज कहलाता है। और तेज में सूर्य को रखा गया है, अग्नि को रखा गया है, चंद्रमा को रखा गया है। जो प्रकाशवान होते हैं वह सब तेज है। प्रकाशवान जो है वह सब क्या है, तेज है। ऐसा पाठ में दिया हुआ है, जो हमने उस ये, इसको पाठ को पढ़ा है ना, part one, part two, part three, part four करके, तो उसमें दिया भी हुआ है कि तेज क्या है। ठीक है ना। तो तेज हमारा क्या है, जो प्रकाशवान होता है वह तेज कहलाता है। इसके बाद अगला प्रश्न दिया हुआ है, अतीत आदि दिव्य व्यवहारे तु का।
अतीत बीता हुआ, अतीत मतलब बीता हुआ, बीता हुआ, बीते हुए आदि, अतीत आदि व्यवहार के संग, व्यवहार के संचरण, व्यवहार का कारण हेतु दिया है ना, तो व्यवहार का कारण, बीते हुए आदि का कारण क्या है? तो काल। काल क्या है? भूत भविष्य वर्तमान, तीनों कालों का क्या है? कारण है। तो समय ही ये सारी चीजें बतलाता है कि अतीत आदि व्यवहार हेतु कहा। अतीत आदि, यहां दीर्घ संधि लगी हुई है, अतीत आदि व्यवहार हेतु कहा। तो अतीत आदि व्यवहार का कारण देख लीजिए, काला क्या है? काल। काल ये समय होता है जो भूत भविष्य वर्तमान का हमारा बोधक होता है, जो अतीत का भी बोध करा, आसीत का बोध कराता है और हमारा वर्तमान का बोध कराता है और इसके बाद हमारा भविष्यति का बोध कराता है। ठीक है ना, कराता है कि नहीं कराता? तो ये हमारा हो गया अतीत आदि। फिर इसके बाद दिया हुआ है आत्मा कति विधा। आत्मा कति विधा, आत्मा के कितने प्रकार हैं, आत्मा कितने प्रकार की होती है? द्विविधा। देखिए उसने बतला दिया है ना कि आत्मा दो प्रकार की, कौन कौन सी? एक जीवात्मा और एक परमात्मा। जीवात्मा क्या है? जो नित्य है, और जो हमारी वो सॉरी ये जो परमात्मा है वह नित्य है। जीवात्मा क्या है हमारी? अनित्य है, अर्थात हर भिन्न भिन्न शरीर में क्या है? विद्यमान है। तो इस प्रकार से जीवात्मा और परमात्मा के दो रूप बतलाए हैं। आत्मा कतिविधा, आत्मा के दो प्रकार, द्विविधा। आत्मा दो प्रकार की, जीवात्मा और परमात्मा। चले आगे देखेंगे। देखिए इस पर ज्यादा चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि पूरा पाठ हम आपको पढ़ा चुके हैं और आपको भी याद रखना है। अब देखिए दूसरा प्रश्न आ गया हमारा, पूर्ण वाक्यन उत्तरत। पूर्ण वाक्यन, पूर्ण वाक्यन में भी तृतीय विभक्ति लगी हुई है। वाक्यन में भी क्या लगी है? तृतीय विभक्ति लगी है। तो याद रखना वाक्यन माने वाक्य के द्वारा, पूर्ण वाक्य के द्वारा उत्तर को दो। ठीक, पूर्ण वाक्य में उत्तर दो, पूर्ण वाक्य से उत्तर दो। तो यहां पहला प्रश्न हमारा दिया हुआ है। पहला प्रश्न क्या है वो देखेंगे। कस्मात् ग्रंथात संगृहीता एषः पाठः, किस ग्रंथ से, किस ग्रंथ से संग्रहित हुआ, संग्रहित किया गया है यह पाठ या लिया गया है यह पाठ। ठीक है ना। तो यहां देखें कस्मात, ये किम के रूप है हमारे, किम का रूप है कहा, कम, केन, कस्मई, कह कम केन कस्मई कस्मात, कस्य, कस्मिन।
कस्मिन, ठीक। जैसे ग्रंथात देखें, ग्रंथः, ग्रंथम, ग्रंथेन, ग्रंथेन, ग्रंथैः, ग्रंथा, ग्रंथस्मात्, ग्रंथात्, ग्रंथस्य, ग्रंथे। ये राम के समान रूप चलेंगे, ठीक है ना। तो यहां देखें, यहां ग्रंथात लिखा हुआ है पंचमी, यहां पर भी पंचमी, यहां पर भी पंचमी। तो कस्मात् ग्रंथात् संग्रहीता ऐसा पाठा, किस ग्रंथ से संग्रहित किया गया है ये पाठ बताने की जरूरत है क्या? अन्नम भट्ट के द्वारा रचित तर्क संग्रह। किसके द्वारा रचित? अन्नम भट्ट, मूर्धन्य विद्वान अन्नम भट्ट के द्वारा रचित तर्क संग्रह नामक जो हमारा ग्रंथ है, उस ग्रंथ से यह क्या किया गया है, यह पाठ हमारा नवद्रव्याणि लिया गया है। देखें, ऐसा पाठा, यह पाठ, ऐसा प्रथमा विभक्ति एक वचन का रूप है, याद रखिए एतद के रूप है। यह पाठ, यह पाठ तर्क संग्रह माने तर्क संग्रह इति ग्रंथा संग्रहिता, तर्क संग्रह नामक ग्रंथ से संग्रहित किया गया है। तर्क संग्रह ग्रंथ है, अन्नम भट्ट का है, याद रखिएगा। ठीक, चले आगे देखेंगे, ये यहां पर देखें, अगला हमारा होगा प्रश्न। उन्होंने कहा है कि कानी पंच कर्माणि पाठे वर्णितानि। कानी, कानी बहुवचनांत पद लगा हुआ है, फलम फले फलानी, कान, देखिए कानी बहुवचनांत पद। तो अब बहुवचन क्यों लग गया है प्रथमा का? प्रथमा का बहुवचन क्यों लगा है? कि इसलिए लगा है क्योंकि एक नहीं है, पांच कर्म हैं, और पांच अगर दो से ज्यादा हो जाए तो सब बहुवचन में हो जाते हैं, हो जाते हैं। तो यहाँ पांच कर्म है, तो यहाँ पर भी प्रथमा का बहुवचन लगा हुआ है। कर्मम कर्मे कर्माणि, तो यहाँ कर्माणि भी बहुवचन, कानी भी बहुवचन और वर्णितानि भी बहुवचन ही लगा है। देखिए, कानी पंचकर्माणि पाठे वर्णितानि, कौन से कौन से पांच कर्म हैं जो पाठ में वर्णित किए गए हैं, वो उनके हमें नाम बतलाना है, ठीक है ना। तो देखिए, उत्क्षेपण, अपक्षेपण, आकुंचन, प्रसारण और गमना, गमनानि इति पंचकर्माणि पाठे वर्णितानि, याद रखिएगा, ठीक है ना। तो यहां अब देखेंगे जरा, जो कानी बना हुआ है हमारा, देखें जैसे रूप प्रथमा का बनता है, फलम फले फलानी, फलम फले फलानी, ये यहां देखिए यहां बहुवचन लगा है ना, तो यहां कानी में भी बहुवचन। पंचकर्माणि भी यही बनेगा हमारा, पंचकर्माणि, पंचकर्माणि यहां बन गया है। कैसे? कर्मम कर्मे कर्माणि, कर्मम कर्मे कर्माणि। अब यहां वर्णितानि लिखा है तो वर्णितम वर्णिते वर्णितानि एक समान रूप चल जाएंगे, नपुंसकलिंग के रूप चलेंगे, बस याद रखिएगा। ठीक, तो पाठे पाठ में सप्तमी का एक वचन, जैसे रामे वैसे पाठे। ठीक, तो उन्होंने कहा कानी पंचकर्माणि, कौन से पांच कर्म पाठ में वर्णित किए गए हैं, कौन से पांच कर्म पाठ में क्या किए गए हैं, वर्णित किए गए हैं। तो देखें, उत्क्षेपण, अपक्षेपण, आकुंचन। उत्क्षेपण, अपक्षेपण, आकुंचन, प्रसारण और गमन। ठीक है, ये हमारे क्या दिए गए हैं, पांच कर्म दिए गए हैं। और पांच कर्मों में आपको याद रखना कि उत्क्षेपण का मतलब होता है ऊपर, ऊपर फेंकना, ऊपर फेंकना, अप, और अपक्षेपण का मतलब नीचे, नीचे फेंकना। आकुंचन का मतलब होता है सिकुड़ना, सिकुड़ना या सिकोड़ना। प्रसारण का मतलब होता है फैलाना, फैलाना। गमन का मतलब होता है चलायमान, चलायमान। क्या बात है, हो गए बहुत, ये पूरे पाठ में दिए हुए हैं। ठीक है ना। उत्क्षेपण, अपक्षेपण, आकुंचन, प्रसारण, गमनानि, पंचकर्माणि, पाठे वर्णितानि। ये आप लोग बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में जरूर पूछे जाते हैं, ये बात भी आपको याद रखना है। चलिए आगे देखेंगे, अगला प्रश्न हमारा क्या होगा। देखें अगला प्रश्न, मनः कस्य साधनम, मन किसका साधन है, मन किसका साधन है ये आपको देखना है। अब कस्य में षष्ठी विभक्ति लगी है, देखिए किसका साधन है, क्या क्या मन से होता है ये देख लीजिए। देखें मनः कस्य षष्ठी विभक्ति, कहा कम केन कस्मै कस्मात् कस्य, षष्ठी विभक्ति लगी हुई है। तो मनः मन किसका साधन है, मन दुख दुखाद्य उपलब्धि साधनम, सुख दुख आदि की उपलब्धि को प्राप्त कराने वाला साधन मन है। अच्छा, मन ना होता तो आपको किसी की बात बुरी न लगती, याद रखना, ठीक। अब जैसे मान के चलिए आप कहीं पर भी जाते हैं, आपका मन नहीं है फिर भी आपको जबरदस्ती ले जा रहा है तो आपको बुरा लग रहा है, और आपका मन है कहीं जाने का और अगर जाने को ना मिले तो आपको क्या होता है, तो दुख होता है। और अगर आपका मन है कि आज तो या ये खाना है वही चीज मिल जाए तो मन प्रसन्न होता है। तो सुख दुख आदि की उपलब्धि या आदि का कारण सब कुछ क्या है, मन है, और वही उनका साधन कहलाया। सब कुछ क्या है, मन ही, मन से ही होता है। सुख दुख आदि की उपलब्धि को प्राप्त करना यही साधन मन कहलाता है। फिर लिखा है वायो कति भेदा, वायु के कितने भेद हैं। वायो देखें यहाँ जो वायो बना हुआ है, ये वायु जैसे गुरु के रूप चलेंगे, गुरु गुरुम गुरुणः गुरुवे, गुरोह गुरोह वायोह वायोह, षष्ठी विभक्ति वायु की षष्ठी विभक्ति। समझ में ना आया हो तो ऐसे देख लीजिए, गुरु गुरुम गुरुः गुरुम गुरुणा गुरुवे गुरुवे, गुरुः गुरुम गुरुणा गुरुवे, गुरोः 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 गुरौ, गुरोः गुरोः गुरौ गुरु, ठीक है ना। अब ये तो हमारा एक वचन के रूप है, प्रथमा द्वितीया तृतीया चतुर्थी पंचमी षष्ठी सप्तमी, ठीक है। यहीं पर आ जाएंगे वायु वायुम वायुना वायवे वायोः वायोः वायौ। कोई दिक्कत? क्या क्या दिक्कत? षष्ठी विभक्ति वायु के का षष्ठी विभक्ति ये देखें, और इसका चिन्ह क्या होगा, का के की, का के की, तो अर्थ यही निकलेगा वायु के, वायु के कति माने कितने, भेदाह माने भेद होते हैं, वायु के कितने भेद होते हैं? दो स्तः। वायु वायो दो भेदौ स्ताह नित्या अनित्यश्च। भाई नित्य रूप से वायु हर जगह विद्यमान है और अनित्य रूप से तीन रूप में है, शरीर, इंद्रिय, विषय भेदात। अनित्य अनित्य के भेद कितने हैं? तीन है, लेकिन मुख्य रूप से वायु के भेद दो स्तः, दो भेद स्तः। तो वायु के मुख्य रूप से दो भेद हैं। और वैसे अगर बात करें तो वायु के देखिए यहाँ दो भेदों में से नित्य हमारा परमाणु रूपा, अनित्य कार्य रूपा, अनित्य कार्य रूपा, और नित्य परमाणु रूपा जो है हमारा केवल एक है, और अनित्या त्रिविधा शरीर के आधार पर तीन है, शरीर, इंद्रिय, विषय भेदात। वायो वायुर्लोके शरीर और इंद्रिय श्वास इंद्रिय हमारी धमनियां मांसपेशियों में जो हमारी प्रवाहित होती है वो इंद्रियों में वायु प्रवाहित है, और विषय भेदा वृक्षादि कंपन वृक्षों में होता है वो विषय से है। समझ में आया? आगे देखेंगे, अगला हमारा प्रश्न होगा अतीत आदि व्यवहार हेतु कालः साचा कीदृश। अतीत आदि व्यवहार के काल के कारण समय वह कौन किस प्रकार का है? भाई सीधा उसने कहा है अतीत आदि जो बीते हुए कल के आधार पर काल को किस प्रकार से बतलाया गया है। देखें, अतीत आदि व्यवहार हेतु कालः चा ऐको विभुर नित्यश्च, चा एको विभुर नित्यश्च। अगर समझ में आया हो तो बताइएगा कमेंट में जल्दी से, और नहीं समझ में आया तो ध्यान से सुनिएगा। देखें, अतीत आदि बीते हुए कल, बीते हुए कल से मतलब भूत भूतकाल से आए, भूतकाल को लेकर के और जो हमारा वर्तमान चल रहा है और जो भविष्य की बात की जा रही, तीनों कालों को लेकर के चल रहा है वो अतीत आदि व्यवहार के कारण काल समय, समय क्या है? एका, एक है, और वह क्या है? विभुर नित्यश्च, वह नित्य है, और विभु माने होता है व्यापक, सर्व जगह एक ही है समय और सब जगह वह व्याप्त है, सर्वव्यापक है, सब जगह एक ही समय चलता है। फर्क ये होता है कि कहीं दिन होता है कहीं रात होता है, लेकिन होते 24 आवर्स, याद रखिएगा, ठीक है ना। तो समय का जो चक्र है वो सबके लिए समान है। ऐसा नहीं कह सकते हैं कि जो यूके में बैठे हैं और जो लंदन में बैठे हुए हैं, जो कहीं भी बैठे हैं इनके अन्य प्रकार अदर कंट्री में, तो ये हमारे लिए अलग है, इनके लिए समय अलग नहीं, समय सबके लिए एक ही है, टाइम एक ही है। और बस ये है कि कहीं डे है कहीं नाइट है, बस ये सारी चीजें होती है, ठीक। तो अतीत आदि व्यवहार के काल जो एक है वह क्या है? हमेशा विद्यमान है, सर्वव्यापक है। चायको में चा धन एकः, तो यहाँ हमारी वृद्धि संधि हो जाएगी, इतना याद रख लेना, चा धन एको।
ठीक, आ के बाद ए आ जाने पर आई बन जाता है। ठीक, यहां चा आई को, इसकी मात्रा दो इस पे आ जाएंगी, का जो कहते हैं को आ जाएगा, चई को आ गया कि नहीं आ गया। और यहां पर भी विसर्ग लग सकता था, पीछे अंतस्थ व्यंजन है, इस वजह से ओ हो गया है। विभोर नित्यश्च में विभूधन नित्यश्च, यहां पर भी विसर्ग संधि है, विभु धन नित्यश्च, विभुर नित्यश्च, विसर्ग के स्थान पर रा हो गया है और ये रा इसके ऊपर आ गया, ठीक है ना। चले आगे देखेंगे हम, अगला हमारा प्रश्न रहेगा प्रश्न क्रमांक तीसरा। प्रश्न क्रमांक तीसरा हमने क्या बतला रहा है, देखें। मंजूसातः, मंजूसातः पदान्यादयः रिक्त स्थानानि पूर्यत। मंजूसा में दिए हुए पद, पदानि, पदों के पदान्यादयः, पदान्य आदि, पदान आदि से रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। मंजूसा में जो पद आदि दिए हुए हैं उनको रिक्त स्थानों में क्या करना है, पूर्ण करना है। उनके रिक्त स्थानों को क्या करना है, पूरा करना है। रिक्त स्थानानि पूर्यत। ये लिखा है त्रिविधम गंधवती प्रसारण परमाणु रूप अनंत्यम। ये मंजूसा में दिए हुए हैं पद और हमें इसमें भरना है। देखें, आपः शरीर इंद्रिय विषय भेदात, आपः माने जल, जल शरीर इंद्रिय विषय भेद के आधार पर क्या है, त्रिविधा भवति। क्या, त्रिविधम, त्रिविधम भवति। वायोः द्वौ स्तः, वायोः द्वौ भेदौ स्तः, द्वौ भेदौ स्तः, नित्या, नित्या और अनित्या, नित्या परमाणु रूपा, नित्या परमाणु रूपा, नित्या परमाणु रूपा, अनित्या कार्य रूपश्च हो गया। फिर दिया पृथ्वी डॉट सा नित्या अनित्या परमाणु रूपा कार्य रूपा चा। पृथ्वी गंधवती, पृथ्वी कैसी है, गंधवती। तत्र गंधवती पृथ्वी, पहले पढ़ा है पाठ में, तत्र गंधवती पृथ्वी सा नित्या अनित्या परमाणु रूपा। फिर लिखा हुआ है उत्क्षेपण अपक्षेपण आकुंचन प्रसारण, प्रसारण, प्रसारण गमनानि पंचकर्माणि भवन्ति। फिर लिखा है मनः प्रत्यात्म नियतत्वात् अनंतम। मन क्या है, अनंत रूप में विद्यमान है, और अनंत रूप में कहां विद्यमान है, देखें जरा, परमाणु रूपम नित्यम। किसमें, परमाणु रूपम नित्यम।
अनंतम परमाणु रूपम नित्यम च। समझ में आया? तो देखिए इस प्रकार से हमें इसको फिल करना था, हमें फिल इन द ब्लैंक्स पूरे भरने थे। तो अगर इनका हम अर्थ निकाल पाते हैं तो ये अर्थ, ये सारे इसमें हमें फिल करने में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमें अर्थ निकालना, और अर्थ के लिए हमें ग्रामर आनी चाहिए, और ग्रामर के लिए क्या होता है, पढ़ना पड़ेगा, वो तो पढ़ना पड़ेगा ना, ठीक। तो यहाँ देखेंगे, अब दोबारा इसको एक बार हम मैच कर लेते हैं। पहले में देखना त्रिविधम, दूसरे में परमाणु, तीसरे में गंधवती, चौथे में प्रसारण, अनंतम। ठीक, चले देखें जरा, ये पहले में त्रिविधम, दूसरे में परमाणु, तीसरे में गंधवती, प्रसारण, अनंतम हो गया। वही है, ये उत्तर आपका हो गया है। उत्तर को आपने देखा, ये हमने मंजूषा की सहायता से फिल इन द ब्लैंक्स किए हैं, तो आपकी बुक में भी होंगे, तो आप भी फिल कर लीजिएगा, ठीक है, याद रखें। आगे देखेंगे हम, हमारा चौथा प्रश्न रहेगा यथोचितम योजयत, जिस जो उचित हो, जो सही हो, जैसा उचित लगे, जो आपने पाठ में पढ़ा हो, उस पाठ के आधार पर क्या करना है, इसको योजयत मिलाना है। योजयत माने मिलाइए। शीत स्पर्श, शीत स्पर्श क्या है, शीत स्पर्शवत क्या है, आपह। जल है क्या, जल हमारा क्या है, ठंडा होता है। चतुर्विधा, चार प्रकार का कौन है चतुर्विधा बताएं। ईश्वराह सर्वज्ञ है क्या, वायु रूप रहिसा है क्या, रूप रहित है, और शब्द गुण आकाशम क्या है हमारा, आकाशम शब्द गुणकम आकाशम, चतुर्विधा अभावा, चतुर्विधा अभावा। ये आपने पूरे पाठ में सारी चीजें पढ़ी हुई हैं, अगर आपने ध्यान दिया हो तो, ठीक। चल इसको एक बार मिला ले, मिल गया है सही, बिल्कुल सही लग रहा है। देखें एक बार फिर से, अभी गलत है, अब उत्तर देखें, देखें उत्तर देखें, नहीं आ रहा समझ में, चलिए ऐसे आएगा समझ में, ऐसे। शीत स्पर्श हमने वायु को बताया था, ठीक है। शीत स्पर्श हमारा क्या है, जल था। चतुर्विधा कौन थे, अभाव थे। ईश्वर क्या था, सर्वज्ञ था। और ये वायु हमारा रूप रहित है, ठीक है। और शब्द गुण का क्या है, आकाश है। हो गया, कोई दिक्कत है क्या?
बिल्कुल सरल है, पूरा अच्छा अभ्यास कार्य है, बहुत आराम से हम लोग कर रहे हैं, ठीक, ज़्यादा जल्दी भाग भी नहीं रहे हैं। अगला प्रश्न है हमारा, संधि विच्छेदम कृत्वा संधे नाम लिखत। संधि विच्छेद करिए और संधि का क्या करना है, नाम लिखना है। तो ये आपके लिए थोड़ा सा बहुत सरल है और बहुत कठिन है। अगर बनती नहीं है संधि तो समझ लीजिए पहाड़ है, और अगर बन रही है तो ये मान के चलिए कि इसके अलावा आप बाकी चीजें भी बहुत अच्छे से हल कर सकते हैं। देखें, हमें इसमें ये हमारा पद दिया हुआ है, अभी अभी जस्ट बताया हूं, चा धन एका, तो इसमें हमारी कौन सी होगी, वृद्धि संधि। कौन सी संधि होगी, वृद्धि संधि। आज इनको ज्यादा सॉल्व नहीं कराएंगे, बता दिया मैंने, इनको केवल इनका विच्छेद करेंगे, संधि का नाम, बाकी आप लोगों को करना है, ठीक। प्रत्यात्म प्रतिधन आत्म, क्या होगा, प्रतिधन आत्मम, आत्मम, प्रतिधन आत्मम, तो यहां हो जाएगी यण संधि, यण संधि हो गई ना। चले, तच्चो तच धन च, तत् धन च, यहां हल संधि, हल संधि, या यहां हल संधि के अंतर्गत आ जाएगा श्चुत संधि, श्चुत संधि। ये फिर देखेंगे अभावश्चो, अभावः धन च, अभावः धन च, यहां विसर्ग संधि हो जाएगी, विसर्ग संधि, ठीक है। फिर इसके बाद पृथिव्यत तेजः, पृथिव्यत तेजः, तो पृथ्वी और पृथिव्य, पृथिव्यत तेजः, व्यत, पृथ्वी, पृथिव्यत तेजः, ये नहीं होगा, पृथिव्य तेजः, ठीक। तो पृथ्वी धन तेजः, पृथ्वी धन तेजा, यण संधि, यण संधि, पृथिव्य तेजः हो गया ना। अब ये सारी संधियां आपको इसमें मिला लेना है। देखें जरा आप, ये देखें, अच्छा यहां होगा हमारा अपतेजा, पृथ्वी अपतेजा, ठीक है ना, यहां अपतेजा रहेगा, सॉरी, ठीक। यहां होगा हमारा चा धन एका वृद्धि संधि, प्रतिधन आत्मम यण संधि, तत्धन चा व्यंजन संधि, अभावः धन चा विसर्ग और सत्व संधि, पृथ्वी धन अपतेजा यण संधि, ठीक। चले अब इसके बाद हम संधियों के बाद देखते हैं आगे।
संधि के बाद हमारा रहेगा पद क्या? अगला, प्रदत्त पदान्य अधिकृत्य, प्रदत्त पदान्य अधिकृत्य वाक्यानि रचयत। प्रदत्त दिए गए पद आदि के अधिकृत वाक्यानि माने वाक्यों को रचयत माने रचो, बनाओ। जो नीचे शब्द दिए हुए हैं पदा, जो हमारी इसमें मंजूषा में दिए हुए हैं जो पद, उसकी सहायता से, उनके अधिकार से हमें क्या करना है, वाक्यों का निर्माण करना है। तो नित्यम, नित्य क्या है? तेजः नित्यम अनित्यम च भवति। तेज हमारा नित्य भी है और अनित्य भी है, तो अनित्यम शब्द प्रयोग में आ गया। फिर इसके बाद चतुर्विंशति लिखा है, तो चतुर्वि तर्क शास्त्रीय गुणाः चतुर्विंशति संति। तर्क शास्त्र में गुण, गुण कितने हैं? 24 होते हैं। तर्क शास्त्र में या तर्क संग्रह में गुण कितने होते हैं? 24 होते हैं। नवैव तर्क शास्त्रानुसारेण द्रव्याणि नवैव भवन्ति। तर्क शास्त्र के अनुसार द्रव्य कितने हैं? द्रव्यों को उतने किसने बनाया? नौ। नौ द्रव्यों को बतलाया है। समवायः, समवायस्तु एक एव, समवायस्तु एक एव, अर्थात समवाय जो है, समवाय कारण होता है संबंध का, तो संबंध एक ही है और जो हमेशा सबके साथ विद्यमान होता है, गुण हो चाहे मनुष्य से मनुष्य का हो। अब आगे देखें रूप रहित, अगला शब्द है रूप रहित। वायु रूप रहिता भवति। वायु हमारी कैसी है? रूप रहित है, हम उसको देख नहीं सकते हैं कि वायु किस प्रकार से, उसका कोई आकार नहीं है, वो तो केवल महसूस की जाती है और उसको केवल स्पर्श भी नहीं किया जाता, केवल उसको महसूस करके हम मानते हैं कि हवा चल रही है, वायु चल रही है, वायु का प्रवाह है, ठीक है ना। तो यहाँ एक बात देख लेंगे थोड़ा सा, भवती हमारा लटलकार का रूप है, तर्कशास्त्र में हमारा सप्तमी विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है, गुणाह में प्रथमा का बहुवचन लगा है। चतुर्विंशति हमारा 24 गणना के आधार पर है, 20 और 4 24। संति बहुवचनांत पद है और अस्ति होता तो है एक वचन होता, है के लिए अस्ति और है के लिए, है के लिए संति का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। यहां हो गया। अब इसके बाद तर्क शास्त्र के अनुसार, यहां दीर्घ संधि है, तर्क शास्त्र धन अनुसार, तो तर्क शास्त्रानुसार, तत्तर्क शास्त्र के अनुसार द्रव्याणि बहुवचनांत पद है प्रथमा का, द्रव्यम द्रव्य द्रव्याणि फलम फले फलानि, तो यहां भी हमारा क्या लगा हुआ है, बहुवचनांत पद। नवैव, नवैव में हमारी कौन सी संधि है, वृद्धि संधि। नव धन एव, आ ए दोनों मिलेंगे, ऐ बनेंगे, नव ऐ और वह, इसकी मात्रा दो लगा दो इस पर, तो ये हो जाएंगी हमारी नवई और वह जुड़ जाएगा नवैव। हो गया कि नहीं हो गया? भवंती। अब हमारा यहाँ सब बहुवचनांत पद है तो क्रिया भी बहुवचनांत पद होगी। कर्ता के अनुसार अगर क्रिया लगती है तो ये मान के चलिए कि यह कर्तृवाच्य होता है। कौन सा वाच्य होता है? कर्तृवाच्य। क्योंकि अगर कर्ता हमारा देखिए बहुवचन का लगा है द्रव्य, ये, ये हमारा द्रव्यम द्रव्य द्रव्याणि बहुवचन का पद लगा है, तो भवति भवतः भवंती, ये हमारा भूधातु भी क्या लगेगी? लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप लगेगी। समवाय दिया हुआ है, क्या दिया है? समवाय, समवायस्तु एकः एव समवायः धन अस्तु विसर्ग संधि, विसर्ग के स्थान पर शाह हो गया है। ठीक, अब इसके बाद देख ले, रूप रहिता वायु, रूप रहिता भवति, कोई दिक्कत नहीं है। वायु जो रूप लगा हुआ है, जैसे गुरु गुरुम गुरुणः गुरुवे, वैसे वायु वायु वायुम वायुनः, तो ये हमारा प्रथमा का एक वचन लगा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं। ये प्रथमा का एक वचन है तो हमारी क्रिया भी एक वचन लगी हुई है। वाक्यों में ये हमारे लिए जानना बहुत जरूरी है क्योंकि वाक्य का निर्माण कर रहे हैं। और वाक्य जैसे यहाँ पूछे कि ये वाक्य कैसी है, ये वाक्य भी हमारा कर्तृवाच्य में आएगा। किस में आएगा? क्योंकि प्रथमा अगर हमारा कर्ता प्रथमा विभक्ति में और क्रिया हमारी उसी के अनुसार लगी हो तो कर्तृवाच्य होता है। और तर्कशास्त्रे गुणा भवन्ति, ये भी प्रथमा के आधार पर, और ये बहुवचनांत पद है, ये बहुवचन, ये भी हमारा कर्तृवाच्य होगा। देखिए सारे कर्तृवाच्य हैं, यहाँ कर्मवाच्य अभी कोई नहीं है क्योंकि कर्मवाच्य में क्रिया आत्मनेपद की लगती है और यहाँ कहीं कोई आत्मनेपद की क्रिया नहीं है। देखिए जैसे अगर यहाँ होता तो भव्यते हो जाता, ठीक, यहाँ यहाँ हमारा भव्यते हो जाता, यहाँ भी हमारा भव्यते हो जाता अगर कर्मवाच्य होता था, क्योंकि कर्ता तृतीय विभक्ति में पहुंच जाता है और क्रिया कर्म के अनुसार होकर के आत्मनेपद में लग जाती है, जिसमें इट का आगम होकर के पठ्यते, लिख्यते, चल्यते, गम्यते आदि का प्रयोग होने लगता है। ठीक है ना। तो यहाँ ये वाक्य है, वाक्य देखिए तीन प्रकार के होते हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। तीन प्रकार से वाक्यों का समावेश किया गया है। चले ये हमारा यहाँ पूरा होता है। इसके बाद अगला हमारा प्रश्न जो है, अगला प्रश्न होगा सातवें नंबर का। ठीक, सातवें नंबर का हमारा प्रश्न क्या कहता है, देखें, पाठात विपरीतार्थक पदानि चित्वा लिखत। पाठ के जो हमारे पाठ से विपरीत अर्थ को प्रदान करने वाले पदों को चुन करके लिखना है। ठीक है ना। तो पाठ में से विपरीत मतलब विलोम, विपरीत मतलब विलोम, जस्ट अपोजिट, ऐसे पदों को चुन करके हमें क्या करना है, लिखना है। देखें उत्क्षेपण क्या दिया हुआ है, उत्क्षेपण का क्या हो जाएगा, ऊपर की ओर, तो अपक्षेपण विलोम हो जाएगा। सामान्य का क्या हो जाएगा, सामान्य हमारा क्या हो जाएगा, सामान्य का मतलब होता है नॉर्मल, और जो विशेष, विशेष हो गया। ठीक, और अनित्या नित्या, पृथ्वी आकाशम अनंतम एका।
आ गया है कि नहीं आ गया? तो इस प्रकार से इसके हमारे क्या हो जाएंगे, ये विलोम हो जाएंगे। उत्क्षेपण का मतलब ऊपर की ओर, अपक्षेपण का मतलब नीचे की ओर, और असामान्य का मतलब नॉर्मल, विशेष का मतलब हमारा इंपॉर्टेंट। ठीक, नित्य अनित्य, अनित्य का मतलब होता है जो जरूरी नहीं है, और नित्य का मतलब जो हमेशा होता है। पृथ्वी, आकाशम, अनंतम, एकः, इस प्रकार से ये हमारे विपरीतार्थक शब्द होगा। ठीक, विपरीतार्थक पद। अगला हमारा होगा, जैसे उन्होंने दिया हुआ है, अगला प्रश्न हमारा है आठवें नंबर का, उन्होंने दिया है कि अधोलिखित पदानाम, अधो अधाह लिखित पदानाम, नीचे लिखे हुए पदों के मूल शब्द, जो नीचे लिखे हुए पद हैं उनके मूल शब्द विभक्ति वचनम लिंगम च लिखत। ये आया बहुत महत्व, अच्छा प्रश्न। ठीक, ऐसे प्रश्न अगर सारे हमारे इसमें रखे जाए अभ्यास कार्य में तो इससे कुछ विभक्तियों को हम सीखेंगे। देखिए, मूल शब्द लिखना है द्रव्य, मूल शब्द क्या है? द्रव्य, और द्रव्य है तो मूल शब्द के बाद अब विभक्ति, वचन और लिंग लिखना है, तो सारी चीजें लिखना, विभक्ति भी होगी कि ये बहुवचनांत पद है, वचन भी होगा कि एक वचन का है, द्विवचन का होगा, विभक्ति प्रथमा विभक्ति है, वचन हमारा बहुवचन पद है। लिंग की बात करें तो क्या है हमारा द्रव्यो, जो जिस प्रकार से ये आ गए हैं। देखें, मूल शब्द विभक्ति वचन लिंगम, ये आपको पूरी इस प्रकार से एक क्या बनानी पड़ेगी, अपने नोटबुक में एक सीरीज टाइप की बना लीजिए ऐसा। तो पहले पद, फिर मूल शब्द, फिर विभक्ति, फिर वचन, फिर लिंग, इस प्रकार से अगर आप बना लेंगे तो उससे आपको क्या है, थोड़ा सा आराम हो जाएगा। मूल शब्द द्रव्य हो गया, प्रथमा विभक्ति हो गई है, वचन बहुवचन हो गया, और लिंग की बात करें तो हमारा नपुंसक लिंग, जैसे फल के रूप चलते हैं नपुंसक लिंग में, फलम फले फलानि, द्रव्यम द्रव्ये द्रव्याणि, नपुंसक लिंग। फिर इसके बाद मनांसी, मन शब्द हो गया, प्रथमा विभक्ति हो गई, बहुवचन में रूप हो गया। मनांसी नपुंसक लिंग का ये भी रूप है, मन के रूप चलेंगे। ठीक, फिर इसके बाद विभुवि, विभुवि, विभु प्रथमा विभक्ति, एक वचन और स्त्रीलिंग का रूप है, मूल शब्द विभु है। उकारांत स्त्रीलिंग, जैसे हमारा कैसे बनेगा, किस प्रकार से बनेगा, ए, अगर हम बात करें मधु के समान, कैसे बनेगा, मधु के समान, उकारांत, वधु के समान। ठीक, वैसे हमारी वैसे बन जाएगा। गुणाह, गुण हमारा मूल पद हो जाएगा, गुण हमारा क्या हो जाएगा, मूल पद, प्रथमा विभक्ति हो जाएगी, बहुवचन पद हो जाएगा और पुल्लिंगवाची शब्द। गुणाह गुणौ, गुणाह गुणौ गुणाह, लक्षणानि, लक्षण शब्द हो जाएगा, मूल पद, मूल शब्द, प्रथमा विभक्ति हो जाएगा, बहुवचन हो जाएगा और नपुंसकलिंग का रूप हो जाएगा। ठीक, तो इसमें बस इतने इतने रूप अगर हम सीख लेते हैं तो हमारा काम हो गया। तो साधारण अगर हमें ऐसे पढ़ने ही पढ़ेंगे, इनको हमें थोड़ा सा क्या है, रूपों को सीख लेना बहुत महत्वपूर्ण है। अगर रूप हम अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो लगता है कि, मुझे नहीं लगता है कि आपसे कुछ ना बनेगा, सारी चीजों का अर्थ आप निकाल पाएंगे। देखें आगे दिया हुआ है कि प्रश्न क्रमांक आठ नंबर में समस्त पदानाम, समस्त पदानाम विग्रहम कृत्वा, जो समस्त पद है उनका विग्रह करना है, मतलब ये समास है, समस्त पदों का विग्रह करना है, अलग अलग करना है। तो सात पदार्थ देखिए सप्त पदार्था अनंता शरीर इंद्रिय विषय भेदात व्यवहार हेतु रूप रहिता, तो इनको हम क्या कर सकते हैं, एक साथ विग्रह करना है। देखें विग्रह करने में क्या है, सप्त पदार्था इति, क्या जुड़ गया, इति जुड़ गया, विग्रह हो गया, व्याख्या हो गई इसकी, बहुत विस्तार हो गया। देखिए विग्रह हो रहा है। अनंता न अंतः इति अनंता, जिसका अंत है ही नहीं वही तो अनंत है। अनंता ना अंता इति अनंता, सप्त पदार्था इति, ठीक है ना। तो इसमें तो हमारा सप्त पदार्था में जिसमें किसी विभक्ति का परिवर्तन ना हो, ग्रामम ग्रामम प्रति, ठीक, ग्रामम ग्रामम इति, तो इस प्रकार से इति लग गया है, समाप्त हो गया है। अब अनंता नहीं तत्पुरुष समास हो गया, शरीर इंद्रिय विषय भेदात, शरीरस्य इंद्रियस्य विषयस्य च भेदात, षष्ठी विभक्ति, ठीक है ना। और षष्ठी विभक्ति का अलग अलग है, तो शरीर का, इंद्रिय का, विषय और विषय का के भेद, ठीक। व्यवहार हेतु, व्यवहारस्य हेतु, व्यवहार हेतु, व्यवहार का कारण, षष्ठी विभक्ति, षष्ठी तत्पुरुष समास, रूप रहित, रूपेण रहिता तृतीया, रूपेण रहिता तृतीय विभक्ति, ठीक, रूप से रहित, रूपेण रहिता, रूप से रहित। चले आगे देखेंगे, तत्पुरुष समास है इनमें। अगला प्रश्न है हमारा नौमा, कानी पंचकर्माणि सो उदाहरणम स्पष्टम स्पृष्टयत। कानी कौन से पांच कर्म हैं उनको सह उदाहरण स्पष्ट करो। देखें, उत्क्षेपण, अपक्षेपण, आकुंचन, प्रसारण, गमनानि पंचकर्माणि ऊर्ध्व देश संयोग हेतु हेतु उत्क्षेपणम, अधो देश संयोग हेतु हेतुर अपक्षेपणम, शरीरस्य सन्निकृष्ट संयोग हेतुराकुंचनम विकृष्ट विकृष्ट संयोग हेतु प्रसारणम अन्यत्र सर्वम भ्रमणम रे चयनादिकम गमनम। बना नहीं आया समझ में? देखो पांच कर्म तो आपको पता होंगे, उत्क्षेपण, अपक्षेपण, आकुंचन, प्रसारण, गमन। बोलो हाँ, आपको ये याद है ना? बोलो हाँ हाँ। चले अब देखें, जब ये सारी चीजें पता चल गई, अब हमने आपको कितनी बार बताया है कि, बताया है ना मैंने, जब मैंने आपको बताया है कि उत्क्षेपण का मतलब ऊपर की ओर जाना, ऊपर की ओर फेंकना, ऊर्ध्व देश संयोग हेतु उत्क्षेपणम, ऊपर की ओर, ऊपर की ओर संयोग करना उत्क्षेपणम, उत्क्षेपण आ गया। फिर अपक्षेपण, अधोदेश संयोग हेतु अपक्षेपणम, अधा माने बताया मैंने नीचे, तो नीचे की ओर संयोग करना या फेंकना हमारा अपक्षेपण। प्रसारण हमने बताया है सिकोड़ना। शरीरस्य सन्निकट, सन्निकट का मतलब होता है पास में लाना, तो सिकोड़ने का मतलब भी क्या होता है, पास में लाना, तो पास में ला रहा है सन्निकृष्ट संयोग हेतु आकुंचनम, आकुंचन सिकोड़ना। विप्रृ-, विप्रकृष्ट संयोग हेतु प्रसारणम, विप्रकृष्ट क्या हो जाएगा, विप्र, विप्रकृष्ट संयोग हेतु प्रसारणम, फैलाना बहुत ज्यादा। तो देखिए यहाँ प्रसारणम, विप्रकृष्ट का मतलब होता है फैलाना, या इसको जैसे पानी है, पानी को फैला रहे हैं, गेहूं आदि को फैला रहे हैं या कवर आदि को फैला रहे हैं, तो ये हमारा क्या है, विप्रकृष्ट प्रसार। और इसके बाद लास्ट में हमारा गमनानी है, चलायमान बतलाया था मैंने, तो अन्यत्र सर्वम भ्रमणम रेचनादिकम गमनम, जो सब जगह भ्रमण करता रहे, तो उन्होंने यही कहा सा उदाहरणम स्पृष्ट यत, सा उदाहरण, उदाहरण के साथ इसको क्या करना था, स्पष्ट करना था कि यह कैसे स्पष्ट हो सकता है, स्पष्ट यत। ठीक, अब यहां चले आगे हम, अगला हमारा रहेगा, यहां कोई दिक्कत तो नहीं है। देखिए इनकी सारी संधियां हम आपको पाठ में बता चुके हैं अलग-अलग करके, दोबारा शायद बताना उचित नहीं है, बहुत ज़्यादा समय फिर हो जाता है। गमनानी में बहुवचन लगा है, पंचकर्माणी में बहुवचन लगा है, ये थोड़ा सा आप लोग स्वयं देखें, बस ये शायद नहीं वहां आपको मिला है। तो रेचन धन आदिकम, तो रेचनादिकम दीर्घ संधि हो जाएगी। क्या हो जाएगी, दीर्घ संधि हो जाएगी। यहां आगे देखेंगे, हाँ ये इसमें हमारा इतने ही प्रश्न थे, इतने प्रश्नों को हमने हल किया, अभ्यास कार्य हमारा पूरा हुआ। तो याद रखिएगा आप लोग भी बहुत अच्छे से पूरे अभ्यास कार्य को करिएगा। जहाँ जैसी आपको दिक्कत जा रही है, समस्या जाए, कोई भी प्रॉब्लम अगर जाती है तो आप हमें क्या है बताएं और हम उसको सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। और आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहे किसी भी मीडियम के हों, चाहे CBSE हिंदी मीडियम हो, चाहे CBSE इंग्लिश मीडियम हो, आप यूपी, बिहार, एमपी बोर्ड कहीं से भी हों, आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं। आप तो बस क्या करेंगे, आप तो आपके पास दूरभाषा यंत्र है ना, मोबाइल है ना, बस तो मोबाइल का प्रयोग करिए और चाहे यूट्यूब पर जाएं, टेलीग्राम पर जाएं, इंस्टा पर जाएं और ट्विटर पर जाएं, फेसबुक पर जाएं, कहीं भी जाएं और सर्च करेंगे Magnet Brains करके, तो आपको अगर हिंदी मीडियम से है तो हिंदी मीडियम लिखिएगा, इंग्लिश मीडियम है तो केवल Magnet Brains लिख दीजिएगा, आपको मिल जाएगा। और कॉम्पिटेटिव एग्जाम भी हमारा Magnet Brains के द्वारा चलाया जाता है, तो आप जिसके इच्छुक हों आप उस पर सर्च करें और बहुत सारी चीज़ें आपको उस पर मिलेंगी। तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है। बस आपको नोट्स की अगर आवश्यकता पड़ती है तो भी आप संपर्क करें, बढ़िया से लिंक पर जाएं और संपर्क करें, तो ई बुक्स और बुक्स के माध्यम से आपको नोट्स भी प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो ये आपको हमेशा याद रखना है और परेशान बिल्कुल नहीं होना है। और हमारी आपको शुभकामनाएं हैं, मैं आपको शुभकामनाएं देता हूं। हमारा पूरा Magnet Brains परिवार आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता है। धन्यवाद।